नमस्कार जी मैं आज एक बहुत बड़ा एलान करने जा रहा हूँ जैसा कि सब को पता है कि आमादिय पार्टी सच्चे दिल से मांदार पार्टी है आमादिय पार्टी एक एंटी करॉप्शन अंदोलन से निकली हुई पार्टी है और आमादिय पार्टी की दिली और पंजाब की सरकारें तह दिल से इमानदार सरकारें है हमें एक पैसे की भी हेरा फेरी परदाश्ट नहीं करेंगी जब मैं पंजाब में चुनाप परचार करता था गाउं गाउं जाता था कस्वों में जाता था तो लोगों के चेहरे पर मैं एक उमीद देखता था। लोगों की आँखों में एक उमीद मुझे नजर आती थी कि शायद कोई आएगा जो हमें ब्रिष्टाचार की इस दलदल से बचाएगा। जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया तब भी मुझे अरविंद केजरिवाल जी ने कहा था कि भगवन जो मर्जी हो जाए हमने ब्रिष्टाचार बरदास्ट नहीं करना। मैंने उनको बचन दिया था कि एक पैसे के भी हेराफेरी बरदास्ट नहीं करेंगे। चाहे वो अपने हूं हेराफेरी करने वाले चाहे बेगाने हूं। इसी सिल्सले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का पंजाब सरकार का कैबिनेट मंत्री अपने डिपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फ्रूप्त में से एक प्रसेंट कमिशन मांग रहा था तो मैंने उसको गमीरता से लिया ये मामला सिर्फ मेरे पास ही है मीडिया के पास इसकी कोई जान करें नहीं है विरोधियों के पास इसकी कोई जान करें नहीं है मैं चाहता तो इसको दबा सकता था अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझे पर यकेन किया तो मैं अपनी पार्टी की जो बिचार धारा है उसके भी खिलाब होता और मैं एक्शन लेने जा रहा हूँ उस मंत्री का नाम है डॉक्टर बिजे सिंगला जो के सिहत मंत्री है पंजाब में कैबिनेट में थे जब मैंने उनको ये सबूत दिखाए तो उन्होंने अपना गुना कबूल भी किया तो हम चाहे अपने हो चाहे बेगाने हो जीरो टॉलरेंस है हमारी रिशुवत खोरी के खिलाफ मैं सब को कहना चाहता हूँ कि अब सिस्टम बदल गया है चाहे आप अफसर हो चाहे पंजाब में किसी राजनीतिक पद पर हो चाहे बिपक्ष में हो चाहे सरकार में हो अब सिस्टम बदल गया है अब एक रुपे की भी हेरा फेरी नहीं चलेगी हम एक प्रसेंट लोगों का एक प्रसेंट पैसा भी बचाएंगे लोगों की जेबों पर डाका नहीं डलने देंगे और ये इतिहास में दूसरी बार हो रहा है 75 साला इतिहास हो गया देश का अजादी को बाद 75 साल हो गया ये दूसरी बार हो रहा है तिहास में पहले 2015 में अर्विंद केजरिवाल जी ने अपने फूर स्प्लाई मिनिस्टर को पांच-छे लाकर पर या आडियो पर मांगते हुए उसी आडियो को सुनकर उनको मंत्री मंडल से ब्रखास्त किया और केसी बेए को दिया और आज पंजाब सरकार ये फैसला लेने जा रही है कुछ पिपक्षी पार्टियां वाले ये सवाल उठा सकते हैं कि देखो दो महिने में भगवांतमान की सरकार में एक क्रॉप्ट मंत्री पकड़ा गया है मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि उस पर एक्शन भी महीं ले आज इससे पहले कई मुख्य मंत्रियों ने ये कबूल किया था कि मेरे मंत्री मंद्र में बहुत से मंत्री जो हैं माफिया से जुड़े हूए और करॉप्शन करते हैं लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया लेकिन आमादमी पार्टी कट्टर इमानदर पार्टी है हम अपने मंत्री पर सक्त एक्षन ले रहे हैं और पुलिस का मामला भी पुलिस को उसके खिलाब कारवाई करने के नर्देश भी दे रहे हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके दिल में जिनके दिमाग में ये धारना है कि ये कुरॉप्षन का तानाबाना बहुत बढ़ा है ये तूट नहीं पाएगा ये कुरॉप्षन ऐसे चलती रहेगी बिलकुल भी ऐसा नहीं है अगर निय सच्ची हो सब कुछ हो सकता है अर्विन केजरिवाल जैसे भारतमा के सपूत हो जोनों ने पार्टी ही एंटी कॉरॉप्षन मुव्मेंट से निकल कर बनाई और उनके साथ मेरे जैसे हजारों वतन प्रस्त सिपाही हो तो ये देश बदल सकता है भगस सिंग जी को ये कभी भी चिंता नहीं थी अजादी कैसे आएगी उनको चिंता ये थी कि अजादी के बाद देश कौन से हाथों में जाएगा कई फिर तो नहीं लूट मचेगी लेकिन हम भगस सिंग के सपनों की अजादी को घर घर तक पहुंचाने के लिए वचन बद्ध हैं इसी सिलसले में हमने ये अक्षन लिया है मैं फिर दुबारा कहना चाहता हूँ ब्रिष्टाचारियों को जो देश को लूट रहे है जो गरीबों का हक मार रहे है कि जितने मर्जी कठे कर लो पैसे, हीरे, मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती सब कोश यहीं रह जाएगा तो कुरॉप्शन फ्री कंट्री बनाना अर्विन केजरिबाल जी का सपना है और देश को आगे बढ़ाना उनके सभी हजारों लाखों की गिंती में सिपाहों का सपना है इनकलाब, जन्दाबाद